नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नीरज यादव और आप देख रहे हैं टारगेट 99 चैनल। दोस्तों, आज के इस वीडियो में लूसेंट वस्तुनिष्ठ समान ज्ञान से संबंधित भारतीय राज्य व्यवस्था का यह बयालीसवां वीडियो लेकर के प्रेजेंट हुए हैं, जिसमें संविधान संशोधन के बारे में चर्चा करेंगे। दोस्तों, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को दबा लें ताकि मेरे द्वारा डाला गया हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। भाग बयालीस, संविधान संशोधन। फर्स्ट प्रश्न है, संविधान के किस भाग में अनुच्छेद में संविधान संशोधन प्रक्रिया का उल्लेख है? भाग बीस एवं अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में। भारतीय संविधान में संशोधन होता है धारा तीन सौ अड़सठ के अनुसार होता है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान की कौन सी विशेष व्यवस्था दक्षिण अफ्रीका के संविधान से ली गई है? संविधान संशोधन की व्यवस्था जो कि दक्षिण अफ्रीका से ली गई है। संविधान संशोधन कितने प्रकार से किए, किया जा सकता है? तीन प्रकार से। नेक्स्ट है, संविधान संशोधन हेतु विधेयक सर्वप्रथम कहाँ प्रस्तुत किया जाता है? संसद में। संविधान संशोधन के लिए विधेयक को संसद के किस सदन में पेश किया जाता है? किसी भी सदन में। नेक्स्ट है, संविधान के अधिकांश अनुच्छेदों को संशोधित करने के लिए कौन सी प्रक्रिया अपनाई जाती है? साधारण बहुमत की प्रक्रिया अपनाई जाती है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान की अधिकांश भाग संशोधित किया जा सकता है, अकेले संसद के द्वारा संशोधित किया जा सकता है। नेक्स्ट है, क्या राज्य विधानमंडल संविधान संशोधन प्रक्रिया को प्रारंभ कर सकता है? नहीं कर सकता। संविधान में संशोधन नहीं किए जा सकते हैं। जनमत की संग्रह से संविधान में संशोधन नहीं किए जा सकते हैं। संविधान में संशोधन लोकसभा एवं राज्यसभा के साधारण बहुमत से, संसद सदस्य के दो तिहाई बहुमत से एवं संसद सदस्य के दो तिहाई व राज्य के एक तिहाई बहुमत से संशोधन किया जा सकता है। नेक्स्ट है, भारत के संविधान में प्रथम संशोधन कब किया गया? उन्नीस सौ इक्यावन में। प्रथम संवैधानिक संशोधन अधिनियम कब बना? उन्नीस सौ इक्यावन में। प्रथम संवैधानिक संशोधन अधिनियम किससे संबंधित था? तो यह कुछ राज्यों के कृषि भूमि सुधार से संबंधित था।
नेक्स्ट है, भूतकालीन प्रभाव से लागू होने वाला अपनी तरह का पहला संवैधानिक संशोधन अधिनियम कौन सा है? दसवां। किस किस संविधान संशोधन द्वारा यह व्यवस्था की गई कि राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति के चुनाव में इस पर इस आधार पर चुनौती नहीं दी जा दी जा सकती कि निर्वाचन मंडल अपूर्ण है? ग्यारहवां संशोधन के तहत। नेक्स्ट है, किस संविधान संशोधन द्वारा यह व्यवस्था की गई कि उपराष्ट्रपति के चुनाव के लिए संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाना आवश्यक नहीं है? ग्यारहवां। किस संशोधन द्वारा नागालैंड को राज्य का दर्जा प्रदान किया गया? तेरहवां संशोधन के तहत। किस संविधान संशोधन द्वारा पंजाब राज्य को पुनर्गठित करके पंजाब तथा हरियाणा राज्य एवं चंडीगढ़ केंद्र शासित प्रदेश की स्थापना की गई? अठारहवां संशोधन के तहत। नेक्स्ट है, संविधान की आठवीं अनुसूची में सिंधी भाषा को किस संवैधानिक संशोधन द्वारा शामिल किया गया? इक्कीसवां संशोधन के तहत किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा मेघालय राज्य की स्थापना की गई? बाईसवां संशोधन के तहत संसद के मौलिक अधिकारों में मौलिक संशोधन करने का अधिकार संविधान के किस संशोधन द्वारा दिया गया? चौबीसवां संशोधन के तहत। नेक्स्ट है, देशी नरेशों के परिवर्षों और विशेषाधिकारों को किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा समाप्त किया गया? छब्बीसवां संशोधन अधिनियम के तहत किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा लोकसभा सीटों की अधिकतम संख्या 545 निर्धारित की गई? इकतीसवां संविधान संशोधन के तहत सिक्किम को भारतीय संघ के सह राज्य का दर्जा किस संशोधन द्वारा प्रदान किया गया? पच्चीस पैंतीसवें संविधान संशोधन के तहत। नेक्स्ट है, सिक्किम को पूर्ण राज्य का दर्जा किस संविधान संशोधन के तहत दिया गया? छत्तीसवां संविधान संशोधन के तहत किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्य की सेवानिवृत्ति की आयु साठ से बढ़ाकर बासठ वर्ष की गई? इकतालीसवां संविधान संशोधन के तहत निम्नलिखित में से किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम को लघु संविधान कहा गया है? बयालीसवें संविधान संशोधन को बयालीसवें संविधान संशोधन को लघु संविधान कहा गया है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी तथा धर्मनिरपेक्ष शब्द जोड़े गए। बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत समाजवादी एवं धर्मनिरपेक्ष शब्द को जोड़ा गया। नेक्स्ट है, शिक्षा को किस संविधान संशोधन द्वारा राज्य सूची से समवर्ती सूची में लाया गया?
बयालीसवें के तहत भारतीय संविधान के किस संशोधन द्वारा नागरिकों को मौलिक कर्तव्य को सम्मिलित किया गया? बयालीसवें के तहत किस संविधान संशोधन द्वारा हिंदी विशेष परिस्थिति में नीति निर्देशक सिद्धांतों को मूल्य अधिकारों के ऊपर अधिकार महत्व देने का प्रावधान है? बयालीसवें के तहत। नेक्स्ट है, संविधान की प्रस्तावना में निम्नलिखित में से किस संवैधानिक संशोधन के अंतर्गत संशोधित किया गया? बयालीसवें के तहत संविधान की भारतीय संविधान की प्रस्तावना ने धर्मनिरपेक्ष, समाजवादी तथा राष्ट्र की एकता एवं अखंडता वाक्यांश किस संशोधन द्वारा समाविष्ट किया गया? बयालीसवें के तहत। नेक्स्ट है, बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में निम्नलिखित में से किस समिति की रिपोर्ट के आधार पर तैयार किया गया था? स्वर्ण सिंह समिति के आधार पर। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के किस संशोधन द्वारा राष्ट्रपति को कोई मामला मंत्रिपरिषद के द्वारा पुनर्विचार किए जाने के लिए वापस भेजने का अधिकार दिया गया है? बयालीसवें के तहत निम्नलिखित में से संविधान के किस संशोधन द्वारा यह स्पष्ट रूप से बताया गया कि भारत का राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद द्वारा दिए गए परामर्श को मानने हेतु बाध्य है? बयालीसवें के तहत किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम ने राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को मौलिक अधिकारों की अपेक्षा अधिक प्रभावशाली बनाया? बयालीसवां। नेक्स्ट है, किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा वन को राज्य सूची से समवर्ती सूची में अंतःस्थापित किया गया? बयालीसवें के तहत बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर से भारतीय संविधान में एक नया अध्याय जोड़ा गया, मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया। किस संशोधन से समाजवादी, धर्मनिरपेक्षता तथा राष्ट्र की एकता एवं अखंडता शब्द भारतीय संविधान में जोड़े गए थे? बयालीसवें संशोधन के तहत। नेक्स्ट है, किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा स्वतंत्रता स्वतंत्रता के मौलिक अधिकारों की संख्या को सात से घटाकर छह किया गया? चौवालीसवें संविधान संशोधन के तहत संविधान के किस संशोधन द्वारा संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकार की श्रेणी से निकाल दिया गया? चौवालीसवें संविधान संशोधन के तहत भारतीय न्यायपालिका की शक्ति को सर्वाधिक क्षति बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा पहुंचाई गई। न्यायपालिका की गरिमा को पुनर्स्थापित करने की दृष्टि से कौन सा संविधान संशोधन अधिनियम पारित किया गया?
तैतालीसवां एवं चौवालीसवां। नेक्स्ट प्रश्न है, राष्ट्रपति मंत्री परिषद से उसके द्वारा दी गई सलाह पर पुनर्विचार करने की अपेक्षा कर सकता है और राष्ट्रपति ऐसे पुनर्विचार के बाद दी गई सलाह के अनुसार कार्य करेगा। यह उपबंध निम्नलिखित में से किस के द्वारा भारतीय संविधान में अंतःस्थापित किया गया है? चौवालीसवें संविधान संशोधन के तहत। किस अधिनियम, किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा लोकसभा के कार्यकाल को छह वर्ष से घटाकर पाँच वर्ष किया गया? चौवालीसवें के तहत। नेक्स्ट है, बयालीसवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम की अनेक आपत्तिजनक अंशों को रद्द करने के लिए कौन सा संवैधानिक संशोधन अधिनियम पारित किया गया? चौवालीसवां। किस संविधान संशोधन माध्यम से राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, लोकसभा अध्यक्ष तथा प्रधानमंत्री के निर्वाचन को सर्वोच्च न्यायालय तथा उच्च न्यायालय में चुनौती देने का अधिकार को समाप्त किया गया था? उनचालीसवें के तहत। बावनवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ पचासी किससे संबंधित है? दल बदल पर, दल बदल पर कानून के रोक से है। नेक्स्ट है, बावनवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ पचासी निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? यह दल बदल तथा अनर्हताएं से संबंधित है। वह संवैधानिक संशोधन कौन सा है जिसके द्वारा राजनीतिक दल बदल पर प्रतिबंध लगाया गया था? उन्नीस सौ पचासी का बावनवां संविधान संशोधन था। नेक्स्ट है, किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा मिजोरम को राज्य का दर्जा प्रदान किया गया? तिरपनवां संविधान संशोधन के तहत। अरुणाचल प्रदेश को किस संशोधन के तहत राज्य का दर्जा प्रदान किया गया? पचपनवां के तहत। तथा गोवा को किस संविधान संशोधन के तहत राज्य का दर्जा प्रदान किया गया? छप्पनवां संविधान संशोधन के तहत। मिजोरम को तिरपन, अरुणाचल प्रदेश पचपन एवं गोवा को छप्पनवां संविधान संशोधन के तहत राज्य का दर्जा प्रदान किया गया। नेक्स्ट है, भारतवर्ष में मताधिकार की आयु किस ढंग से इक्कीस वर्ष से घटाकर अठारह वर्ष किया गया? संवैधानिक संशोधन के द्वारा किया गया। किस संवैधानिक संशोधन द्वारा मताधिकार की आयु इक्कीस वर्ष से घटाकर अठारह वर्ष की गई? तो इसका आंसर होगा इकसठवें संविधान संशोधन के तहत। नेक्स्ट है, किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा यह केंद्र शासित क्षेत्र दिल्ली को विशेष दर्जा प्रदान किया गया तथा उसका नाम बदलकर राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली कर दिया गया एवं साथ ही साथ वहाँ के लिए विधानसभा तथा मंत्रिपरिषद की व्यवस्था की गई?
उनहत्तरवां संविधान संशोधन के तहत। किस संविधान संशोधन के द्वारा राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली तथा संघ शासित क्षेत्र पांडिचेरी के विधानसभा सदस्यों को राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल में शामिल करने का प्रावधान किया गया? सत्तरवें के तहत, सत्तरवें संविधान संशोधन के तहत। नेक्स्ट है, किस संवैधानिक संशोधन द्वारा संविधान के आठवीं अनुसूची में तीन भाषाओं मणिपुरी, नेपाली एवं कोंकणी को शामिल किया गया? इकहत्तरवें के तहत। भारत के संविधान के तिहत्तरवें संशोधन संबंधित है, किससे संबंधित है? तो यह पंचायत राज व्यवस्था से संबंधित है। किस संवैधानिक संशोधन द्वारा नगरपालिका विधेयक पारित हुआ? चौहत्तरवें के तहत पारित हुआ। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से संविधान का वह कौन सा संशोधन है जिसके अनुसार महिलाओं के लिए न्यायपालिका एवं ग्राम पंचायतों में एक तिहाई सीटों के आरक्षण की व्यवस्था की गई है? तिहत्तरवें एवं चौहत्तरवां संविधान संशोधन के तहत। किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा लोकसभा तथा विधानसभा के सीटों की संख्या में वर्ष 2026 तक कोई परिवर्तन न करने का प्रावधान किया गया है? चौरासीवें संविधान संशोधन के तहत ऐसा किया गया है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के किस संशोधन अधिनियम द्वारा चौदह, छः से चौदह वर्ष के सभी बच्चों के लिए शिक्षा के अधिकार को मूल्य अधिकार बनाया गया? छियासीवें संविधान संशोधन के तहत। नेक्स्ट है, संविधान के किस संशोधन अधिनियम के द्वारा डोगरी, मैथिली, संथाली एवं बोडो को आठवीं अनुसूची में शामिल किया गया? बावनवां संविधान संशोधन के तहत शामिल किया गया। भारत भारतीय संविधान के संशोधन में से कौन सा संशोधन केंद्रीय मंत्रिमंडल के आकार को सीमित करता है? तो इसमें इक्यानवा संविधान संशोधन है जो कि सीमित करता है। नेक्स्ट है, इक्यानवेवा संविधान संशोधन विधेयक मंत्री परिषद को कितना प्रतिशत तक सीमित करने के लिए जारी किया जाता है? पंद्रह प्रतिशत। नेक्स्ट है, बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया नया अनुच्छेद संबंधित है, मूल कर्तव्य से संबंधित है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सा सुमेलित नहीं है? तो जो सुमेलित है उसको हम लोग देखेंगे। इसमें जो कि सुमेलित नहीं है उसको हम लोग काट देते हैं। फर्स्ट है, इकहत्तरवां संविधान संशोधन भाषा में इकहत्तरवां संविधान संशोधन है जो नेपाली, मणिपुरी एवं कोंकणी को मान्यता प्राप्त भाषाओं को सम्मिलित किया। बासठवां संविधान संशोधन के तहत लोकसभा तथा राज्य विधानसभा में अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के लिए तथा एंग्लो समुदाय समुदायों के लिए आरक्षण वर्ष 2020 तक बढ़ाया जाना था एवं पचपनवा संविधान संशोधन के तहत अरुणाचल प्रदेश को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया। नेक्स्ट प्रश्न है, इसमें बताइए, इसमें सुमेलित करना है सूची फर्स्ट एवं सूची सेकंड से। सूची फर्स्ट में है संवैधानिक संशोधन एवं संबंधित राज्य। अठारहवां संशोधन से हरियाणा संबंधित राज्य है। बाईसवां संशोधन अधिनियम मेघालय राज्य से संबंधित है। पचपनवां संविधान संशोधन अरुणाचल प्रदेश से संबंधित है एवं छप्पनवां संविधान संशोधन जो कि गोवा राज्य से संबंधित है। नेक्स्ट प्रश्न है, किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा अनुसूचित जनजाति हेतु एक पृथक राष्ट्रीय आयोग की स्थापना का प्रावधान किया गया? नवासीवां संविधान संशोधन के तहत। निम्न संवैधानिक संशोधन में से कौन से राज्यों से निर्वाच निर्वाचित होने वाले लोकसभा के सदस्यों की संख्या में वृद्धि करने से संबंधित है? तो यह सातवां एवं इकतीसवां है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस एक संशोधन द्वारा राष्ट्रपति को कोई भी मामला मंत्रिपरिषद द्वारा पुनर्विचार किए जाने के लिए वापस भेजने का अधिकार दिया गया है? चौवालीसवें के तहत। नेक्स्ट है, संविधान का तिरानवेवां संशोधन विधेयक संबंधित है। तो यह छः वर्ष से चौदह वर्ष के बीच आयु के बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा से संबंधित है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित स्तंभों में से कौन सा सुमेलित गलत है? तो जो सही है उसको हम लोग देखेंगे, जो गलत है उसको छोड़ देंगे। तो इसमें फोर्थ है जो कि गलत है। बावनवा संविधान संशोधन के तहत दल बदल विधेयक पारित किया गया। अड़तालीसवां संविधान संशोधन के तहत पंजाब आपात उपबंध की व्यवस्था की गई। छप्पनवा संविधान संशोधन के तहत गोवा को राज्य का दर्जा प्रदान किया गया। नेक्स्ट है, बयालीसवां संविधान संशोधन विधेयक संबंधित है, नागरिकों के मौलिक कर्तव्य से संबंधित है। नेक्स्ट है, इसमें मिलान करना है सूची फर्स्ट एवं सूची सेकंड से, बताइए कौन सा सही है। सूची फर्स्ट में संविधान संशोधन एवं सूची सेकंड में है विषय सूची। पहला है संविधान यानी उनहत्तरवां संशोधन अधिनियम जो उन्नीस सौ इक्यानवे में संशोधन किया गया, यह दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र का दर्जा देने से संबंधित है। नेक्स्ट है संविधान का पचहत्तरवां संशोधन अधिनियम जो कि उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में संशोधन किया गया, यह राज्य स्तरीय किराया अधिकरणों की स्थापना से संबंधित है। संविधान संशोधन अधिनियम अस्सीवां संविधान संशोधन है जो कि दो हज़ार ईस्वी में संशोधन किया गया, इससे संबंधित है दसवें वित्त आयोग की सिफारिश को स्वीकार करना। संविधान संशोधन तिरासीवां संशोधन, इसके तहत इस अधिनियम के तहत यह संशोधन 2000 में किया गया। इसके तहत अरुणाचल प्रदेश की पंचायत में अनुसूचित जातियों के लिए कोई आरक्षण नहीं देना है।
नेक्स्ट है, तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे में निर्दिष्ट करता है। किसको निर्दिष्ट करता है सो बताना है। देश में मजबूत एवं जीवंत पंचायत राज संस्थानों की बुनियादी रखना को जीवंत करता है। नेक्स्ट है, संविधान के तिहत्तरवें संशोधन में पंचायती राज के क्षेत्र में निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रावधान नहीं दिया गया? तो जो प्रावधान दिया गया है उसको हम लोग पहले देखेंगे। सभी निर्वाचन ग्रामीण स्थानीय निकायों में सभी स्तरों पर तीस प्रतिशत सीटें महिलाओं के लिए आरक्षित रखी जाएगी। दूसरा, पंचायती राज संस्थानों के लिए संसाधन के नियत के लिए राज्य अपने वित्त आयोग का गठन करेगा। एवं यदि पंचायत राज निकायों का राज्य सरकार द्वारा अधिक्रमण या विघटन कर दिया जाता है तो छह महीने की अवधि में चुनाव कराया जाएगा। परंतु इससे संबंधित नहीं है, यह देख लीजिए। पंचायती राज निर्वाचन कार्यकर्ता अपने पद पर कार्य करने के लिए आयोग ठहराए जाएँगे यदि उनके दो से अधिक संतानें हैं, जो कि गलत है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन-कौन से विषय है जिन पर कम से कम आधे राज्यों के विधानमंडलों को अनुसमर्थन से ही संवैधानिक संशोधन संभव है? तो ये यह सम, इससे संबंधित है, इससे संबंधित है राष्ट्रपति के निर्वाचन, संसद में राज्यों का प्रतिनिधित्व एवं सातवीं अनुसूची में कोई भी कोई भी सूची। नेक्स्ट है, किस निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारतीय संविधान में कोई संशोधन लाने का उपक्रम यानी पहल किया जा सकता है, तो यह लोकसभा एवं राज्यसभा के द्वारा किया जा सकता है। नेक्स्ट है, बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उल्लेखनीय है क्योंकि नीति निर्देशक तत्वों को मौलिक अधिकार पर वरीयता प्रदान करता है। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत के संविधान में मौलिक कर्तव्य किस संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया? बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत जोड़ा गया। किस संवैधानिक संशोधन बिल के द्वारा वोट वोट देने की आयु इक्कीस वर्ष से घटाकर अठारह वर्ष कर दी गई? इकसठवां संविधान संशोधन के तहत जो उन्नीस सौ नवासी में संशोधन किया गया। नेक्स्ट है, चौदह अगस्त 2007 को संसद द्वारा भारतीय संविधान में संशोधन के उपरांत अब अनुसूचित जाति की सूची में जातियों की संख्या कितनी है? बारह सौ छः है।
नेक्स्ट है, भारत के संविधान के चौवालीसवें संशोधन द्वारा निम्नलिखित अधिकारों को मौलिक अधिकार की श्रेणी से हटा दिया गया। संपत्ति के अधिकार को जो कि चौवालीस चौवालीसवें संविधान संशोधन के तहत हटा दिया गया है। निम्नलिखित संविधान संशोधन में से कौन सा एक बताता है कि मंत्रिमंडल में कुल मंत्रियों की संख्या प्रधानमंत्री को सम्मिलित कर करते हुए लोकसभा के कुल सदस्यों की संख्या के पंद्रह प्रतिशत से अधिक नहीं होगी? तो यह इक्यानवेवा संशोधन से संबंधित है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित संविधान संशोधन अधिनियम में से किस एक के अंतर्गत भारत के संविधान की आठवीं अनुसूची में चार भाषाएँ जोड़ी गई, जिनसे उनकी संख्या बढ़कर बाईस हो गई? संविधान का बयानवेवा संविधान संशोधन के तहत यह जोड़ा गया। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित संविधान संशोधन अधिनियम में से किस एक में यह प्रावधान है कि केंद्र और किसी राज्य में मंत्री परिषद का आकार क्रमशः लोकसभा सदस्यों की कुल संख्या व उस राज्य की विधानसभा की सदस्यों की कुल संख्या का पंद्रह प्रतिशत से अधिक नहीं होगा? इक्यानवेवा में है। नेक्स्ट प्रश्न है, एक सौ चारवां संविधान संशोधन विधेयक किससे संबंधित था? निजी शिक्षा संस्थानों में सामाजिक तथा आर्थिक दृष्टि से पिछड़े वर्गों के लिए कोटा प्रदान करने से संबंधित था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। विचार करना है केवल दो एवं थ्री यहाँ सही है, जो सही है उसको हम चर्चा करेंगे। सर्व शिक्षा अभियान के अंतर्गत ग्रामीण क्षेत्रों तक में कंप्यूटर शिक्षा दिलाने का प्रावधान है। शिक्षा भारत के संविधान के बयालीसवें संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी द्वारा समवर्ती सूची में शामिल किया गया। नेक्स्ट है, कौन सा संवैधानिक संशोधन राज्यों से चुने जाने वाले लोकसभा के सदस्यों की संख्या बढ़ाने से संबंधित है? सातवां एवं इकतीसवां। किस किस संशोधन विधेयक द्वारा भारतीय संविधान में नागरिकों के मूल कर्तव्यों को शामिल किया गया? बयालीसवां संशोधन के तहत। नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय संविधान में किस संशोधन के परिणाम स्वरूप संपत्ति के अधिकार मूल अधिकार की सूची से हटा दिया गया? चौवालीसवें संशोधन के द्वारा। भारत के संविधान में प्रथम संशोधन हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन में। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम के द्वारा सिक्किम को भारतीय राज्य प्रणाली का अभिन्न अंग स्वीकार किया गया? छत्तीसवें संविधान संशोधन के तहत। नेक्स्ट है, किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा वयस्क मताधिकार की आयु इक्कीस वर्ष से घटाकर अठारह वर्ष कर दी गई? तो यह इकसठवां संविधान संशोधन के तहत जो कि उन्नीस सौ नवासी में किया गया।
नेक्स्ट है, किस संविधान संशोधन अधिनियम के अंतर्गत भूतपूर्व देसी राजाओं के प्रिवी पर्स को समाप्त कर दिया गया? छब्बीसवां के तहत भारतीय संविधान के किस संशोधन द्वारा स्पष्ट रूप से यह व्याख्या की गई है कि भारत के राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद की सलाह को मानने के लिए बाध्य है? बयालीसवें के तहत। नेक्स्ट है एवं आज का आखिरी प्रश्न है, भारतीय संविधान का अधिकांश उपबंध का संशोधन किया जा सकता है, अकेली संसद के द्वारा किया जा सकता है। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को दबा लें ताकि मेरे द्वारा डाला गया हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो फिर इसी नए उत्साह के साथ नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you, धन्यवाद।